नमस्कार, मैं हूं जूली, आप इस वक्त देख रहे हैं The India Top. Bihar board ने एक बार फिर से परीक्षा के मामले में रिकॉर्ड बना लिया है। आपको बता दें कि देश में सबसे पहले परीक्षा कराने और परिणाम घोषित करने के मामले में bihar board टॉप पर है। कल से ही इंटरमीडिएट की परीक्षा शुरू हो गई है जो कि चौदह फरवरी तक चलेगी और अगर मैट्रिक की परीक्षा की बात करें तो ये सत्रह फरवरी से शुरू होकर के चौबीस फरवरी तक चलेगी और इसके साथ ही जो परिणाम है वो मार्च तक घोषित करने की संभावना जताई जा रही है। पिछले साल भी परीक्षा का शेड्यूल जो है वो इसी तरीके से था और bihar board ने पिछले साल भी सबसे पहले बोर्ड की परीक्षा कराई थी और परिणाम भी सबसे पहले ही जारी कर दिए थे। और इसके साथ ही कोरोना काल में bihar board जो है वो देश का पहला ऐसा बोर्ड बन गया है जो कि इतनी जल्दी परीक्षा करा करके परिणाम भी घोषित कर दे रहा है। bihar board की इंटर की परीक्षा के लिए तेरह लाख पैंतालीस हज़ार नौ सौ उनचालीस स्टूडेंट्स ने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराया है। इसमें से छः लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ अट्ठारह छात्राएं हैं तो वहीं छः लाख संतानवे हज़ार चार सौ इक्कीस छात्र शामिल हैं। परीक्षा में शामिल होने वाले छात्रों का रिजल्ट भी जल्दी ही जारी हो जाएगा, जिससे उन्हें तैयारी और एडमिशन कराने में कोई समस्या नहीं होगी। अब तक कुछ ही राज्यों में परीक्षा को लेकर प्लान जारी किया गया है, लेकिन कई राज्यों में तो अब तक इसको लेकर के कोई तैयारी ही नहीं हो पाई है। बिहार इस मामले में कोरोना की दूसरी और तीसरी लहर में आगे रहा है। पूरे देश में सबसे पहले bihar board ने परीक्षा कराई थी और इस बार भी bihar board अपना ही रिकॉर्ड दोहराने में लगा हुआ है। bihar board की इंटर की परीक्षा एक फरवरी से चौदह फरवरी तक चलेगी, जबकि मैट्रिक की परीक्षा सत्रह फरवरी से शुरू होकर के चौबीस फरवरी तक चलेगी। एमपी बोर्ड ने दसवीं और बारहवीं कक्षा की परीक्षाओं की तारीख जारी कर दी है। एमपी बोर्ड दसवीं की परीक्षाएं 18 फरवरी से 10 मार्च 2022 तक और बारहवीं की परीक्षाएं 17 फरवरी से 12 मार्च तक चलाएंगी। छत्तीसगढ़ बोर्ड एग्जाम कराने में तीसरे नंबर पर है। कक्षा 10 की बोर्ड परीक्षाएं 3 मार्च से तो वहीं तेईस मार्च तक चलेगी, जबकि कक्षा बारहवीं की बोर्ड परीक्षाएं 2 मार्च से शुरू होकर के तीस तक चलेंगी। महाराष्ट्र बोर्ड की बात करें तो एग्जाम कराने को लेकर वो चौथे नंबर पर है। कक्षा बारहवीं और कक्षा दसवीं बोर्ड की परीक्षा 2021-22 में क्रमशः 4 मार्च और 15 मार्च से आयोजित की जाएगी। कक्षा 10 की बोर्ड परीक्षाएं 15 मार्च से 18 अप्रैल तक होंगी, जबकि कक्षा बारहवीं की बोर्ड परीक्षा 4 मार्च से 7 अप्रैल 2022 तक आयोजित की जाएंगी। गुजरात बोर्ड की बात करें तो परीक्षा को लेकर देश में ये पांचवें नंबर पर है। गुजरात बोर्ड दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षा 14 से 30 मार्च तक आयोजित करेगा। वहीं स्कूल स्तर पर दसवीं और बारहवीं कक्षा की प्रैक्टिकल परीक्षा 24 से 26 फरवरी तक होगी। कक्षा बारहवीं की साइंस स्ट्रीम की प्रैक्टिकल परीक्षा 2 मार्च से 12 मार्च तक कराई जानी है। असम बोर्ड की बात करें तो इस मामले में वो छठे नंबर पर है। परीक्षा का आयोजन 15 मार्च 2022 से किया जाएगा।
Bihar board इस बार भी मार्च माह में अंतिम सप्ताह तक रिजल्ट जारी कर सकता है। Bihar board एग्जाम के साथ ही रिजल्ट जारी करने में इस बार भी रिकॉर्ड बनाने के लिए तैयार है। हालांकि 26 मार्च से नौवीं का एग्जाम शुरू होगा और बीच में 18 और 19 को होली की छुट्टी होगी। इसके बाद भी रिजल्ट मार्च के अंतिम सप्ताह को से लेकर अप्रैल के पहले सप्ताह तक जारी कर दिया जाएगा। Bihar board लगातार चौथी बार सबसे पहले रिजल्ट जारी करेगा। वर्ष 2019 और 20 के साथ 2021 में भी सबसे पहले रिजल्ट जारी किया जाना है। Bihar board लगातार चौथी बार सबसे पहले रिजल्ट जारी करेगा। वर्ष 2019, 20 और 21 में भी Bihar board ने देश में सबसे पहले बोर्ड की परीक्षाओं का परिणाम घोषित किया था। Bihar board लगातार चौथी बार सेशन समय से शुरू किया है। बोर्ड का कहना है कि वर्ष 2021 में 1 फरवरी से इंटर और 17 फरवरी से मैट्रिक की परीक्षा शुरू किया था। Bihar board ने रिजल्ट जारी करने में भी काफ़ी तेज़ी दिखाई थी और 26 मार्च को इंटर और 6 अप्रैल को मैट्रिक का रिजल्ट जारी कर दिया था। इस बार भी बोर्ड इसी तरह की तैयारी में है और 26 मार्च से पहले ही इंटर और 6 अप्रैल से पहले मैट्रिक का रिजल्ट भी घोषित कर दिया जाएगा। Bihar board के समय से एग्जाम कराने और रिजल्ट जारी करने में जो रिकॉर्ड बनाया है उसके मुताबिक अब अन्य बोर्ड के स्टूडेंट्स भी Bihar board में आ रहे हैं। Bihar board के डेटा की बात करें तो लगभग सवा लाख स्टूडेंट सीबीएसई से Bihar board में आए हैं, यानी कि जो ये रिकॉर्ड लगातार बन रहा है, लगातार दूसरे साल भी टॉप पर है Bihar board परीक्षा कराने और रिजल्ट जारी करने में। इससे स्टूडेंट भी कहीं ना कहीं आकर्षित हो रहे हैं और दूसरे बोर्ड्स को छोड़ करके वो Bihar board में अपना एडमिशन करवा रहे हैं ताकि उनका जो एकेडमिक ईयर हो वो बर्बाद ना हो, उनकी तैयारी अच्छे से हो सके, वो जल्दी से समय से एडमिशन ले सके। इसकी वजह से ज़्यादा से ज़्यादा छात्र जो हैं वो Bihar board में एडमिशन ले रहे हैं और समय से परीक्षा लेने के मामले में लगातार जो है Bihar board रिकॉर्ड बना रहा है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। इस तरीके की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए The India Top. धन्यवाद।